दोस्तों, जब कोई अकाउंट का बिल्कुल फ्रेशर स्टूडेंट्स किसी इंस्टीट्यूट से Tally सॉफ्टवेयर या बिजी सॉफ्टवेयर सीखते ही किसी बिजनेस की अकाउंटिंग मेंटेन करने जाता है और वहाँ पर उसे सॉफ्टवेयर में अकाउंट मेंटेन करने के लिए बोल दिया जाए तो उसके सामने फर्स्ट पॉइंट पर जो समस्या आती है वो ये रहती है लेज़र क्रिएट करते वक्त उसके लेज़र का सही ग्रुप का सिलेक्शन करना। क्योंकि जब वो किसी इंस्टीट्यूट पे सॉफ्टवेयर में सीख रहा होता है तो वो एक अलग माइंड से सीखता है, लेकिन जब वो किसी बिजनेस की अकाउंटिंग मेंटेन करता है तो उसके माइंड पे थोड़ा प्रेशर भी होता है, तो वो उस प्रेशर के चलते उस लेज़र का जो ग्रुप का सिलेक्शन सही तरीके से नहीं कर पाता, जिसकी वजह से सारी अकाउंटिंग है जो गड़बड़ा जाती है। तो दोस्तों, हमें इस बात का पता होना चाहिए भी जो हमने लेज़र क्रिएट किया है, सॉफ्टवेयर आपके पास कोई भी हो सकता है, बिजी सॉफ्टवेयर हो सकता है, Tally dot E R P nine हो सकता है, Tally Prime हो सकता है, ये कोई मैटर नहीं रखता। मैटर ये रखता है भी जो आपने लेज़र क्रिएट किया है वो आपके बुक्स के अकॉर्डिंग आपका उसका सही ग्रुप का सिलेक्शन क्या करोगे, क्योंकि जो सॉफ्टवेयर की जो कहानी होती है वो सारा खेल उस ग्रुप पे ही टिका होता है। अगर आपने सही लेज़र क्रिएट किया है और उसका सही ग्रुप का सिलेक्शन किया है तो आपकी अकाउंटिंग बिल्कुल परफेक्ट तरीके से मेंटेन होगी कंप्यूटर पे। अदरवाइज आपके सॉफ्टवेयर में जो ग्रुप का सिलेक्शन ही आपने गलत कर दिया तो सिस्टम आपका सारा जो बुक्स की जो अकाउंटिंग है वो गलत हो जाएगी। तो दोस्तों, इसलिए हम आज की इस वीडियो में प्रैक्टिकल रूप से इस बात को सीखेंगे कि हम एक लेज़र को देख के, एक वाउचर को देख के किस तरीके से पहचान करेंगे भी इस वाउचर में से कितने लेज़र हमें Tally में क्रिएट करने पड़ेंगे और उसके बाद में उसका सही ग्रुप का सिलेक्शन क्या होगा रूल के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों, इसका एग्जांपल आपको मैं Tally सॉफ्टवेयर में भी नहीं बल्कि बिजी सॉफ्टवेयर के साथ भी बताऊंगा, आपको मार्ग सॉफ्टवेयर के साथ भी बताऊंगा और इसके अलावा आपको Tally dot E R P nine software के साथ भी प्रैक्टिकल तरीके से बताऊंगा भी आपको लेज़र को देख के किस तरीके से पहचान करनी है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल रहने वाली है और विशेषकर एक अकाउंट के फ्रेशर स्टूडेंट को इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके के नॉलेजेबल वीडियो लगातार अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, आज का जो ये हमारा वीडियो है वो है ग्रुप के सिलेक्शन को लेके। आप देख रहे हो, जब हम किसी सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग मेंटेन करते हैं तो वहां पर लिस्ट ऑफ ग्रुप की जो लिस्ट होती है वो हर सॉफ्टवेयर में ऑलरेडी क्रिएट होती है। चाहे आप बिजी सॉफ्टवेयर को उठा के देखोगे तो वहां पर भी आपको ये ग्रुप मिलेंगे। हर सॉफ्टवेयर में ग्रुप ऑलरेडी क्रिएट किए होते हैं, जबकि लेजर हमें क्रिएट करने पड़ते हैं हमारे बुक्स के अकॉर्डिंग। और उसी लेजर का जो क्रिएट हम करेंगे उसका ग्रुप का सिलेक्शन हमें सही तरीके से करना आना चाहिए। यही एक अकाउंटेंट की पहचान होती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो हम बिल्कुल सिंपल तरीके के ही बिजनेस लेके चलेंगे, क्योंकि ये जो आप लिस्ट ऑफ ग्रुप देख रहे हो इस सभी ग्रुप के एक एक हम ग्रुप की बात करेंगे, एक एक ग्रुप आपका पॉइंट टू पॉइंट आपको प्रैक्टिकली तरीके से बताएंगे कि कौन से ग्रुप का सिलेक्शन हमें कौन से लेजर के साथ करना चाहिए। लेकिन ये सब कुछ इस एक ही वीडियो में पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए हमें इस लिस्ट ऑफ ग्रुप के बारे में हमें चार से पांच पार्ट के अंदर इस वीडियो को बनाना पड़ेगा। और आज का जो हमारा पहला पार्ट है इसमें बिल्कुल सिंपल, यानी कि हम ये मान के चलेंगे कि हम एक बिल्कुल जीरो लेवल के स्टूडेंट को ही अकाउंटिंग यानी कि ग्रुप का सिलेक्शन करना सिखा रहे हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर कुछ एक एग्जाम्पल लिया है। दोस्तों हम इस एग्जाम्पल के साथ Tally Prime में लेजर भी क्रिएट करेंगे और उसका ग्रुप का सिलेक्शन करना भी सीखेंगे। तो इससे आपकी काफ़ी हद तक कुछ है जो स्टार्टिंग की जो जो बेसिक नॉलेज है आपका वो जरूर इंक्रीज होएगा। तो दोस्तों हमने यहाँ पे लिखा है एक अजय कुमार है और अजय कुमार ने एक बिजनेस शुरू किया है और उस बिजनेस को उसने रजिस्टर्ड कराया है स्मार्ट ट्रेडर्स के नाम से, यानी कि ये उसका कंपनी का नाम हो गया स्मार्ट ट्रेडर्स। और उसने स्मार्ट ट्रेडर्स के अगर हम बात करें तो उसने एक बिजनेस शुरू किया ट्रेडिंग का। अब इस बात से हमें अंदाजा होना चाहिए भी इसको देख के हमें कितने लेजर सॉफ्टवेयर में क्रिएट करने पड़ेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें अजय कुमार का लेजर क्रिएट करना पड़ेगा। तो हम लेजर क्रिएट करने के लिए Tally Prime सॉफ्टवेयर में गेटवे ऑफ Tally पर आएंगे और उसके बाद में क्रिएट पर आएंगे और उसके बाद में लेजर को हम सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि ग्रुप ऑलरेडी क्रिएट होते हैं तो हमें लेजर क्रिएट करने होते हैं। तो लेजर हम क्रिएट करेंगे और उसके बाद में अजय कुमार का लेजर हम बनाएंगे। तो दोस्तों अब लेजर तो हमने क्रिएट कर दिया, लेकिन अब बारी आती है इसके ग्रुप को सिलेक्शन को लेके। तो दोस्तों हमें एक ही बात से आइडिया लगाना है भी अजय कुमार है। अब आपने देखो यहाँ पे बिजनेस जो उसके नाम से रजिस्टर्ड था अजय कुमार का, स्मार्ट ट्रेडर्स का, वो हमने यहाँ पर कंपनी में ऑलरेडी क्रिएट कर दिया। अब स्मार्ट ट्रेडर्स का जो नाम है अब इस बुक्स में और कहीं भी नहीं लिखा जाएगा, यानी कि ये इसके कंपनी का नेम है। अब जो भी लेजर बनेंगे वो सारे लेजर हमें क्रिएट करने पड़ेंगे। तो दोस्तों हमने अजय कुमार का लेजर यहाँ पर बना दिया और अब अजय कुमार हमें पता है कि अजय कुमार इस कंपनी का मालिक है, तो इसका मतलब अजय कुमार ने दुकान में पैसा लगाया है। और जब कोई बिजनेस में पैसा लगाता है जो व्यक्ति, तो उसे हम क्या बोलते हैं रूल के अकॉर्डिंग। तो आप देख रहे हो यहाँ पर मैंने कुछ ग्रुप के यहाँ पर डिटेल बनाई हुई है। तो यहाँ पर पहला पॉइंट लिखा, व्यापार में पूंजी लगाने वाला व्यक्ति कैपिटल अकाउंट होता है, यानी कि जो पैसा बिजनेस में लगाता है, जो दुकान का प्रोपराइटर होता है, उसे हम ग्रुप्स के अकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर में कैपिटल अकाउंट में सेलेक्ट करते हैं। तो हमें इस लिस्ट ऑफ ग्रुप में से कैपिटल अकाउंट को सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो हमने कैपिटल अकाउंट सेलेक्ट कर दिया। तो उसके बाद में जो मेलिंग डिटेल्स है, इसकी बाकी जो इन्फॉर्मेशन है उसको मैं एक बार अभी स्किप कर रहा हूँ, क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो केवल Group Selection को लेके है। तो मैं इसे कंट्रोल ए के साथ इस विंडो को करूंगा सेप्ट। तो इस पॉइंट की अगर हम बात करें तो इसमें से अजय कुमार का लेजर हमारा क्रिएट हो चुका है, जो कि अंडर कैपिटल अकाउंट में था। अब रही बात इसके वाउचर की, तो दोस्तों आप देख रहे हो दो वाउचर हमारे पास हैं।
एक वाउचर ऐसा है जिसके अंदर टैक्स इनवॉइस लिखा हुआ है, हेडिंग पे नाम लिखा हुआ है श्री बालाजी ट्रेडिंग कंपनी का, स्मार्ट ट्रेडर्स का नाम यहाँ पर आ रहा है आपके नेम में। और एक वाउचर ऐसा है जिसमें स्मार्ट ट्रेडर्स का नाम हेडिंग पे आ रहा है और नेम में आ रहा है यहाँ पे सुमित कुमार और इस पर भी टैक्स इनवॉइस लिखा हुआ है। तो हमें इस बात का पहचान करनी है, ये जो वाउचर हमारे पास आ जाए तो इस वाउचर को देख के हमें किस तरीके से लेजर क्रिएट करना है और उसका ग्रुप का सिलेक्शन क्या करना है। तो दोस्तों अगर इस वाउचर की बात करें तो इस वाउचर में आप देख रहे हो टैक्स इनवॉइस है। टैक्स इनवॉइस का मतलब ये कोई कुछ सामान सेल करने का इनवॉइस है। तो सामान सेल जो किया किसने है, बालाजी ट्रेडिंग कंपनी ने। किसको किया है, स्मार्ट ट्रेडर्स को। तो अब इसका मतलब स्मार्ट ट्रेडर्स तो अजय कुमार की कंपनी है, तो इसका मतलब अजय कुमार ने श्री बालाजी ट्रेडिंग कंपनी से सामान है जो परचेज किया है। तो इसका मतलब क्या हो गया, अब ये श्री बालाजी ट्रेडिंग कंपनी अजय कुमार की कंपनी के लिए सप्लायर्स है। अब सप्लायर्स के भाषा में हम इसका ग्रुप का क्या सिलेक्शन करेंगे वो भी हम देख रहे हैं। अब यहाँ आप देख रहे हो जिस कंपनी या फर्म से हम उधार सामान खरीदते हैं, यानी कि जो हमारे सप्लायर्स होते हैं, ये जो सप्लायर्स हमारे होते हैं उसका जो ग्रुप का सिलेक्शन होता है वो हम सेंड्री क्रेडिटर्स में करते हैं। तो हमें लेजर क्रिएट करना पड़ेगा श्री बालाजी ट्रेडिंग कंपनी के नाम से। तो यानी कि उस कंपनी का पूरा नाम हम जो इनवॉइस आए उस इनवॉइस के अकॉर्डिंग ही रखेंगे। अब इसका जो ग्रुप का सिलेक्शन हम रखेंगे सेंड्री क्रेडिटर्स, क्योंकि क्रेडिटर्स क्यों रखा है, क्योंकि ये सप्लायर्स है अजय कुमार के लिए, स्मार्ट ट्रेडर्स के लिए। तो बाकी इन्फॉर्मेशन मैं स्किप कर रहा हूँ, कंट्रोल ए के साथ इस विंडो को करूंगा एक्सेप्ट। तो इस तरीके से इस वाउचर में हमने इस कंपनी का लेजर बना लिया अंडर में सेंड्री क्रेडिटर। और इस वाउचर की हम बात करें तो ये जो सेकंड वाउचर है, अब सेकंड वाउचर में स्मार्ट ट्रेडर्स का नाम हेडिंग में और नेम में आ गया सुमित कुमार। इसका मतलब स्मार्ट ट्रेडर्स ने सुमित कुमार को इस जो गुड्स है वो सेल किया है। तो सेल किया, इसका मतलब सुमित कुमार है जो स्मार्ट ट्रेडर्स के लिए कस्टमर है। अब कस्टमर की श्रेणी में हम इसको क्या रखेंगे भी, जिस व्यक्ति को हम उधार सामान बेचते हैं यानी कि जो हमारे कस्टमर होते हैं उसे हम सेंड्री डेप्टर्स में रखते हैं। तो हमें सुमित कुमार का लेजर बनाना पड़ेगा और इसे हम रखेंगे सेंड्री डेप्टर्स में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल सिंपल बिजनेस की बात कर रहे हैं, यानी कि ऐसा बिजनेस जिसके पास कोई जीएसटी नंबर नहीं है, कुछ नहीं है, कहीं रजिस्टर नहीं है, बिल्कुल एक सिंपल जीरो लेवल का काम है, छोटा सा काम है उसका, यानी कि सामान खरीदता है, बेचता है, छोटे से दो चार लिमिटेड कस्टमर है, लिमिटेड पार्टियों से सामान खरीदता है, तो उस कैटेगरी में हमें कितने लेजर बनाने पड़ेंगे। तो सुमित कुमार हमारा स्मार्ट ट्रेडर्स के लिए कस्टमर है, तो इसे सेंड्री डेप्टर्स में रखेंगे। तो इस तरीके से ये कस्टमर के और सप्लायर के लेजर तो क्रिएट हो गए। और अब बात है पॉइंट नंबर दो की, ट्रेडिंग अकाउंट की। तो दोस्तों ट्रेडिंग अकाउंट होता क्या है, जिस बिजनेस में जो सामान परचेज होता है और उसी सामान को सेल होता है, तो यानी परचेज और सेल का जो लेजर बनता है उसे ट्रेडिंग अकाउंट बोलते हैं। अभी जो ट्रेडिंग अकाउंट का जो लेजर बनेगा वो डिपेंड करता है बिजनेस पे, बिजनेस किसका नेचर टाइप है। तो हमें यहाँ से आइडिया हो जाएगा, जैसे कि हमने टाटा साल्ट सेल किया हुआ है तो इसका मतलब ये किराना का बिजनेस है।
तो जो लेज़र हब बनेगा वो किराना गुड्स, एक तो परचेज का बनाना पड़ेगा, और जो परचेज का बनेगा तो परचेज को हम बोलते हैं ट्रेडिंग अकाउंट। तो अब ट्रेडिंग अकाउंट के अगर देखें तो व्यापार का जो ट्रेडिंग अकाउंट होता है, जैसे किराना गुड टैक्स फ्री परचेज, तो जो परचेज का लेजर बनेगा अंडर परचेज अकाउंट में, और इस तरीके से जो किराना गुड टैक्स फ्री सेल का जो लेजर बनेगा वो अंडर में सेल अकाउंट के। तो अब ये परचेज का लेजर है तो इसका ग्रुप हम सिलेक्शन करेंगे यहाँ से परचेज अकाउंट का, और बाकी इन्फॉर्मेशन मैं स्किप कर रहा हूँ। तो इसी तरीके से किराना गुड्स सेल का लेजर भी बनेगा और अंडर में ये सेल अकाउंट रहेगा। तो इस तरीके से हम बिल्कुल सिंपल से सिंपल बिजनेस की अगर अकाउंटिंग मेंटेन करें तो हमें ये इस तरीके के लेज़र क्रिएट करने पड़ते हैं। कैपिटल का भी लेज़र रहेगा, परचेज का लेज़र भी हमने क्रिएट किया है, सेल का भी किया है, सप्लायर का भी किया है और कस्टमर का भी लेज़र क्रिएट किया है। तो दोस्तों सॉफ्टवेयर का कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप ये बात बिजी सॉफ्टवेयर में करोगे तो जैसे कि हम बिजी सॉफ्टवेयर में अगर अजय कुमार का लेज़र क्रिएट करें तो हम एडमिनिस्ट्रेटर पर जाएंगे, अकाउंट पर जाएंगे और ऐड करेंगे। अब यहाँ पर हम अजय कुमार का लेज़र क्रिएट कर रहे हैं और उसके बाद में इसका ग्रुप का सिलेक्शन इस सॉफ्टवेयर में भी देना पड़ेगा। अब आप देख रहे हो सारी लिस्ट इसके अंदर आ गई, बैंक अकाउंट है, कैपिटल अकाउंट है, कैश इन हैंड है, एक्सपेंसेस है, सैलरी क्रेडिटर है, सैलरी डेप्टर है, तो किसकी कैटेगरी में आएगा। तो आपको सॉफ्टवेयर का कोई मायने नहीं रखता, बल्कि आपको तो इस बात का दिमाग में आपके पॉइंट रहना चाहिए कि जो लेज़र आप क्रिएट कर रहे हो उस लेज़र का आपके बिजनेस के साथ क्या रिलेशन है। यानी कि जैसे कि अजय कुमार है तो अजय कुमार आपको पता है अगर दुकान का मालिक है तो उसे कैपिटल अकाउंट में रखोगे। अगर अजय कुमार आपका कस्टमर है तो आप इसे सैलरी डेप्टर में रखोगे। अगर आप अजय कुमार आपका कोई सप्लायर है यानी कि आप इससे सामान परचेज करते हो तो आप इसे सैलरी क्रेडिटर में रखोगे। तो आज की इस वीडियो में केवल सैलरी डेप्टर और क्रेडिटर के ही बात कर रहे हैं। अब इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, ये जैसे जैसे हमारा जो लिस्ट ऑफ ग्रुप के जो हमारा जो अगले पार्ट आते रहेंगे उनमें सब पॉइंट टू पॉइंट इनके डाउट क्लियर करेंगे। तो अब यहाँ पर भी हमें कैपिटल अकाउंट को सिलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि सॉफ्टवेयर में खेल ही सारा ग्रुप का ही होता है। और ये एग्जाम्पल आपको अगर मैं मार्ग सॉफ्टवेयर में दिखाऊं तो मार्ग सॉफ्टवेयर में आपको थोड़ा सा इससे अलग देखने को मिलेगा। अब वो क्या होगा, जैसे कि हम मास्टर में जाएंगे, लेजर मास्टर पर जाएंगे और उसके बाद में लेजर और न्यू लेजर जैसे क्रिएट करेंगे तो अब इसमें इसका जस्ट अपोजिट पूछ लिया। अब इसमें देखो भी Tally सॉफ्टवेयर और बिजी सॉफ्टवेयर में क्या था भी पहले हम लेजर का नाम लिखते हैं, बाद में ग्रुप का सिलेक्शन करते हैं। लेकिन कई सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो लेजर क्रिएट करते वक्त ग्रुप का सिलेक्शन पहले पूछते हैं, बाद में लेजर क्रिएट करने देते हैं। अब जैसे कि इसमें सारे ग्रुप आपको यही मिलेंगे भी अब ये सैलरी डेप्टर में रखना है, क्रेडिटर में रखना है, इनडायरेक्ट इनकम है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, तो कौन से अंडर में आपको उसको लेजर को सिलेक्शन करना है। तो आपको पता भी अजय कुमार का आप लेजर क्रिएट कर रहे हो और अजय कुमार इस दुकान का मालिक है, तो यानी कि कैपिटल अकाउंट रहेगा। तो हम इसमें से कैपिटल अकाउंट को पहले ग्रुप इसका सिलेक्शन करना पड़ेगा। तो हम कैपिटल अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर हम अजय कुमार का नाम दे सकते हैं।
तो अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा भी आपने नाम पहले लिखा या ग्रुप का सिलेक्शन बाद में किया, या ग्रुप का सिलेक्शन आप पहले कर रहे हो, लेजर का नाम हम बाद में क्रिएट कर रहे हो, ये कोई मैटर नहीं रखता। आपको उस लेजर का ग्रुप का सही मायने में पता होना चाहिए। अगर यही बात अगर हम Tally E R P nine software की करें तो यही प्रोसेस आपको टैली में भी, ई आर पी में भी करना पड़ेगा। अकाउंट इन्फो पर जाएंगे, लेजर पर जाएंगे और क्रिएट करेंगे। यहाँ पर भी आप अजय कुमार का नाम लिखोगे तो आप अंडर में यहाँ से भी आपको लिस्ट ऑफ ग्रुप में से उस ग्रुप का सिलेक्शन करना पड़ेगा भी आपको अजय कुमार को कौन से ग्रुप के अंडर में रखना है। तो आपको पता है भी कैपिटल अकाउंट में रखना है तो कैपिटल अकाउंट यहाँ पर सेलेक्ट करके और इस बाकी इन्फॉर्मेशन आपको टाइप करते हुए इस को सेव करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आज हम बिल्कुल सिंपल तरीके की जो ग्रुप है उसके मैटर पे हमने बात करी है। और जो नेक्स्ट वीडियो हमारा जो नेक्स्ट पार्ट रहेगा उसमें जो हमारे ग्रुप के जो एक्स्ट्रा पार्ट बच गए, direct income, indirect income, expenses के, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, ड्यूटीज एंड टैक्सेस के, लोन एंड एडवांसेस के, तो इन सब के बारे में हम point to point next video में बात करते जाएंगे। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर कर देना। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।